जो आपरेटिव पोर्शा ने कोर्ट के ओर्डर का वो मैं बता रहा हूं कि FAFO जो है उनकी डिस्मिस कर दी और पूजा पे कोई रोप नहीं पूजा नियमेत रूप से चलती रही है आज माननी इलाबाद हाई कोर्ट ने जो अंजुमन इंतजामिया की दोनों याचिकाएं थी जिसमें उन्होंने 17 जनवरी को चैलेंज किया था और 31 जनवरी को चैलेंज किया था आज वो दोनों याचिकाएं माननी इलाबाद हाई कोर्ट ने डिस्मिस कर दी है जो पूजा वहाँ पे चल रही है वो नियमेत रूप से चलती रही है तो उस केस की हिस्ट्री है वो एक बहुती चेकर्ड हिस्ट्री है कि व्यास परिवार बराबर नवेंबर डिसमबर 1993 तक वहाँ पूजा पार्ट करता चला रहा था उसके काफी एविडेंसे और प्रूफ समने कोट के सामने दाखिल किये इसलिए मुझे लगता है इसलिए आज मानी नाले ने दोनों पक्षों और जिसमें उन्होंने 17 जनवरी को चैलेंज किया था और 31 जनवरी को चैलेंज किया था आज वो दोनों याजिकाए माननी इलावाद हाई कोट ने डिसमिस कर दी है तो इसका आर्थ यह है इसका निशकर्ष यह है कि जो पूजा वहाँ पर चल रही है वो नियमेत रूप से चलती रहेगी यानि कि आब यह कहा जाए कि हाई कोट ने रोक नहीं लगाया वो सुप्रिम कोट आ सकते हैं तो क्या आप कैवेट दाखिल करेंगे और सुप्रिम कोट में अगर वो आएंगे तो अपनी बात मुझा कशकाड़ी अब इस पूरे मामले में रोग की मांग कर रहे हैं देखिए जो आधार बना है मुझे लगता है मानने नहीं नहीं लेगए फैस्ले का उसमें कूर्ट के सावन। से बात रखी थी कि सेक्शन 151 सीपीसी में कोड कोई पावर है जहां पे कोड अगर कोई चीज मिस हो गई और में तो उसको क्लैरिफाई कर सकती फर्दर और से और साते साथ जो उस केस की हिस्ट्री है वह एक बहुत ही चेकर्ड हिस्ट्री है कि व्यास परिवार बराबर नवेंबर दिसंबर करेगा तो उसको पढ़ेंगे उसके बाद आपको बताएंगे पर जो आपरेटिव पोर्षा ने कोर्ट के ऑर्डर का वह में बता रहा हूं कि एफए एफ़ो जो है उनकी डिसमिस कर दी और पूजा पर कोई रोक नहीं पूजा नियमेत रूप से चलती रहेगी करेगा रहेगी